नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, वंदे मातरम। My name is Ketan Saraogi and I welcome you all over the online platform of Crazy GK Trick. Friends, हम और आप आज के हमारे इस वीडियो में Sickle Cell Anemia के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं। आज ये जो हमारा टॉपिक है ये हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही, परंतु इसके साथ ही साथ समाज में लगातार इसके स्प्रेड के कारण हमारे आम लोगों के अंदर भी इसके से, इससे संबंधित कई सारे अवेयरनेस का लैक होने के कारण हमारे बहुत सारे लोग सफर करते हैं और हमारे भाइयों और बहनों को इस तरह की सफरिंग से ना होते हुए गुजरना पड़े, इसलिए आज हम इस टॉपिक को बहुत ही विस्तार तौर पर, बहुत ही आराम से, ठंडे दिमाग से और बहुत ही सरल भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों को हमारे द्वारा लाए गए इस नए कोर्स के बारे में भी बता देना चाहता हूं। साइंस का एक नया कोर्स है जो कि crazy gk trick के द्वारा आपके लिए लेकर के आया गया है, जिसके तहत मैं और आप मिल करके हम लाइव क्लासेस यहां पर शेड्यूल कर रहे हैं, जिसमें हम बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री के कई सारे टॉपिक्स को सॉर्ट आउट करेंगे, जो कि आपके सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशंस के साथ साथ वनडे एग्जाम्स के लिए भी बहुत ज्यादा कारगर होगा। उसके साथ साथ आपको क्या-क्या चीजें, क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी, वो है लाइव सेशंस, जिसमें आप हम और आप लगातार इंटरेक्ट कर सकते हैं लाइव रह करके। रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको अवेलेबल रहेंगी कि यदि कभी आपके पास क्लासेस ना हो पाए, आप ऑनलाइन ना आ पाए, तो ऐसे समय पर आप इनको यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके साथ साथ क्लास नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे। वहीं आपको टेस्ट सीरीज भी देखने को मिलेगी, ताकि आप इनसे संबंधित पढ़ाए हुए टॉपिक से संबंधित कई सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे लेक्चर की, that is sickle cell anaemia. विशेष तौर पर आज हम क्या-क्या देखेंगे इस पर थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। About sickle cell anaemia we will study क्या होता है Sickle Cell Anemia, कैसे इसको पहचाना जा सकता है, क्या कॉजेज हो सकते हैं, क्या इसके सिम्टम्स होते हैं, उसके साथ साथ डायग्नोस करने के लिए कौन-कौन सी टेक्निक्स, कौन-कौन सी पद्धतियां होती हैं जिनसे इनको मेडिकल लाइन में डायग्नोस किया जाता है। उसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि किस-किस तरह के treatments are available to treat this particular type of disease. इसके साथ साथ हम या और भी अदर फैक्ट्स, कौन-कौन सी सुविधाएं हैं जो कि सरकार के द्वारा प्रदान की जा रही हैं, इनके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। तो लगातार जुड़े रहिए हमारी इस वीडियो में, इसको अंत तक देखें ताकि बहुत सारा नॉलेज इसके बारे में आपको मिल सके, अवेयरनेस हो सके और इसके साथ साथ आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशंस भी बढ़िया से बढ़िया हो सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के लेक्चर की। Sickle Cell Anemia, ध्यान से समझें, यहां पर यह शब्द लिखा हुआ है Sickle Cell Anemia, मतलब ये एक रक्त से संबंधित, मतलब कहीं ना कहीं लाल रक्त कोशिकाओं, रेड ब्लड सेल से संबंधित ये एक सेल है, ये एक बीमारी है जिसमें जो रेड ब्लड सेल है वो उसमें कहीं ना कहीं कुछ डिफेक्ट आपको देखने को मिलता है, कुछ डिसऑर्डर देखने को मिलता है, वो सबसे अधिक प्रभावित हो जाता है। मोस्ट ऑफ the time ये एक जेनेटिक म्यूटेशन है, ये एक अनुवांशिक परिवर्तन है जो कि आपके शरीर में होने वाले क्रोमोसोम्स के क्रोमोसोम नंबर 11 में देखने को मिलता है।
विशेष तौर पर यहां पर यदि आप देखें ध्यान से तो जैसे कि हमारी लाल रक्त कोशिकाएं रेड ब्लड सेल्स होती हैं, नॉर्मल तौर पर ये डिस्क शेप स्ट्रक्चर की होती हैं। ये कैसी होती हैं? एक गोल आकार की होती हैं, है ना, डिस्क शेप स्ट्रक्चर इनका होता है। वहीं ऐसे समय पर इनका जो आकार है उनमें आ जाता है बदलाव, इनके शेप में हो जाता है चेंज, और ऐसे समय पर ये सिकल सेल की हो जाती हैं, सिकल टाइप की हो जाती हैं। इनका शेप जो होता है वो सिकल, सिकल मतलब एक बुंदेलखंड में से हसिया कह करके बुलाते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि जब फसल पक जाती तो उसे काटने के लिए, उसे हार्वेस्ट जैसे करने के लिए तो एक औजार का इस्तेमाल किया जाता है जो कुछ इस समान आपको दिखाई देता है, कुछ इस तरह का देखने को आपको मिलता है, है ना, ऐसा, है ना, बुंदेलखंड में से हसिये के तौर पर, तौर पर बोलते हैं, उससे ये फसल काटते हैं। तो दैट इज सिकल सेल. कुल मिलाकर के रेड ब्लड सेल, लाल रक्त कोशिकाओं का आकार ही क्या हो जाता है, बदल जाता है, उनका शेप बदल जाता है। बात समझ में आई? तो इसीलिए ऐसा कर, ऐसा हो जाने पर क्या हो जाता है, इनकी ऑक्सीजन बेयरिंग कैपेसिटी हो जाती है कम। यदि लाल रक्त कोशिकाओं के हीमोग्लोबिन में कोई डिफेक्ट आ गया, क्रोमोसोम 11 में कोई डिफेक्ट आ गया, तो ऐसे समय पर इनका शेप हो गया चेंज, और उनकी जो आयरन को अपने साथ बाइंड कर पाने की, ऑक्सीजन को अपने साथ बाइंड कर पाने की जो क्षमता है वो हो जाती है क्षीण। तो ऐसे समय पर हमारे रक्त में ऑक्सीजन का लेवल धीरे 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 होने लगता है कम, और यदि ये ऑक्सीजन का लेवल कम होने लगेगा तो आपको भी पता है बहुत सारी प्रकार की विभिन्न बीमारियां आपके शरीर में देखने को मिल सकती हैं। ऐसे समय पर क्या होगा, पीएच लेवल कम होने लग जाएगा, टॉक्सिसिटी बढ़ने लग जाएगी, है ना, ब्लड प्रेशर हाई होने लग जाएगा। ऐसे बहुत सारे सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं किसी भी मरीज के अंदर यदि वो सिकल सेल एनीमिया से ग्रसित होने लग गया है तो, है ना। अब ध्यान से समझते हैं कि सिकल सेल एनीमिया की यदि विशेष तौर पर मैं आपसे बात करता हूं तो इसकी ऑक्सीजन बेयरिंग कैपेसिटी कम हो जाती है और उसके कारण बहुत सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। क्या क्या कारणों से ये होता है, तो विशेष तौर पर ध्यान से समझेंगे। यदि किसी तरह का अनुवांशिक पदार्थ में परिवर्तन हुआ है, यदि there is a genetic change, तो ऐसे समय पर सेलिक, सिकल सेल एनीमिया में आपको सिकल सेल एनीमिया देखने को मिलता है। क्रोमोसोम 11 में हुए परिवर्तन के कारण, कौन सा क्रोमोसोम, यह पूछा गया सवाल है, पूछा जा सकता है कि सिकल सेल एनीमिया किस क्रोमोसोम नंबर में परिवर्तन के कारण देखने को मिलता है। तो क्रोमोसोम 11 में कन्वर्जन के कारण, चेंजेस के कारण, अल्टरेशन के कारण आपको इस तरह की बीमारी देखने को मिलती है। इसके साथ साथ यदि कोई व्यक्ति सिकल सेल से ग्रसित है, इसका मतलब यह हो सकता है कि वो अपने पेरेंट्स से उसको इनहेरिट कर रहा हो, मतलब उसके पिता माता से उसको ये चीज ट्रांसफर होकर के इनहेरिटेंस के तौर पर उसको मिली है, विरासत के तौर पर उसे मिली है। इसको थोड़ा सा और अधिक विश्लेषित करने के लिए और अधिक स्पष्ट करने के लिए मैं आपको इस डायग्राम के जरिए समझाने की कोशिश करता हूं, ध्यान से समझें। जैसे कि यहां पर पिता है और ये माता है। पिता यदि एक कैरियर हैं, मतलब सिकल सेल के ट्रेट उनके अंदर हैं, मतलब सिम्टम्स जीन में डिफेक्ट है, क्रोमोसोम डिफेक्टेड है तो ऐसा जरूरी नहीं कि पिता में Sickle Cell Anemia के सिम्टम्स दिखाई दें, मगर वो कैरियर तो है। वैसे ही माता के अंदर भी कैरियर वाले जो जीन्स हैं, जो डिफेक्टेड डिसऑर्डर्ड जीन्स हैं वो तो हैं, परंतु उनमें दिखाई नहीं दे रहा, अभी उनमें कोई सिम्टम्स नजर नहीं आ रहे। मगर यदि दोनों कैरियर हैं तो ऐसे समय पर 25% मतलब स्टिल दोनों के कैरियर होने के बावजूद एक बटे चार प्रोबेबिलिटी हो जाती है उसकी, मतलब 25% परसेंटेज चांसेस हैं कि वो कोई एक बच्चा, चार में से कोई एक बच्चा जो है वो Sickle Cell Anemia से ग्रसित होगा। क्यों? दोनों में यदि स्वस्थ वाले जीन आ गए दोनों के ट्रांसफर होकर के, तो ये तो बिल्कुल हेल्दी है, कोई दिक्कत ही नहीं है। परंतु यदि मान के चलो एक भी आ गया, एक पिता की तरफ से आ गया, एक माता की तरफ से आ गया, तो ऐसे समय पर जो पिता की तरफ वाला है वो यदि हेल्दी है, माता की तरफ वाला सिकल सेल आ गया, तो ये कैरियर बस होगा। अभी इसमें असल में दिखाई नहीं देगा, अभी असल में इनमें कोई ऐसा सिम्टम्स नहीं दिखाई देंगे, मगर ये कैरियर है। फिर सेम ऐसे ही इसमें भी होगा कि कैरियर है, माता की तरफ से नेगेटिव वाला आ गया, पिता की तरफ से पॉजिटिव, या उल्टा कर लो कि पिता की तरफ से डिसऑर्डर्ड वाला आ गया और माता की तरफ से हेल्दी वाला आ गया, तो भी ऐसे समय पर यह सिर्फ कैरियर होगा। बात समझ में आई? परंतु यदि दोनों ही डिसऑर्डर्ड, दोनों ही डिफेक्टेड वाले जीन यहां पर आ गए, तो ऐसे समय पर जो एक बटे चार मैंने प्रोबेबिलिटी आपको बताई कि 25% चांसेस हैं यदि दोनों माता पिता कैरियर होते हैं, वो भी तब दोनों में से एक होगा तो और कम हो जाती है प्रोबेबिलिटी। बात समझ में आ गई? और होने के चांसेस बिल्कुल खत्म हो जाएंगे उसमें, उसमें अगली प्रोजेनी जो होगी वो सिर्फ कैरियर के तौर पर हो सकती है, उसकी भी प्रोबेबिलिटी कम है। ऐसे समय पर इस तरीके से हमको समझ में आता है कि जेनेटिक इनहेरिटेंस भी बहुत कम होता है, रेयर होता है। तो ऐसे समय पर यदि कोई डॉक्टर आपको बोल रहा है, समझा रहा है कि इस तरह की बीमारी हो सकती है, तो आपके जो लास्ट जो पेरेंट्स हैं, है ना, जो आपके जो इससे पहली वाली पीढ़ी है, उनके भी आपकी मेडिकल हिस्ट्री को चेक किया जा सकता है। तो ये एक अवेयरनेस भी हो गई। ठीक, आगे की बात करते हैं कि क्या क्या सिम्टम्स होते हैं एनीमिया के। तो ध्यान से समझना, लगातार बुखार रहना, चेस्ट पेन होना, पल्मोनरी जैसे छाती से संबंधित बीमारियां, इन्फ्लेशन जैसी चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं, है ना, रेस्टलेसनेस, थकान जैसी महसूस हो सकती है, फटीगनेस रह सकती है, हाई ब्लड प्रेशर बना रह सकता है। ठीक है, इसके साथ साथ जो हार्ट रेट्स है, जो आपके इनवॉलेंट्री एक्शंस होते हैं, जैसे कि हार्ट रेट हो गया, जैसे कि ब्लड प्रेशर हो गया, ये हमेशा बढ़ा हुआ रहेगा, है ना। आंख जो है या मुंह जो है वो लगातार सूखता रहेगा। या फिर एक चीज और है जो पूछे गए सवालों में से एक है, पीवाईक्यूज के तौर पर देखा जा सकता है, क्या जॉइंडिस को एक कारक सिम्टम्स के तौर पर देखा जा सकता है Sickle Cell Anemia के? तो हाँ बिल्कुल, जॉइंडिस को एक Sickle Cell Anemia के सिम्टम्स के तौर पर देखा जा सकता है। यदि आपकी स्किन, आईज, माउथ ये क्या हो रहे हैं, ये येलोइश पड़ते जा रहे हैं, है ना, तो ऐसे समय पर वो जॉइंडिस जो है, पीलिया जो है, उसको एक सिम्टम के तौर पर लिया जा सकता है, कंसीडर किया जा सकता है Sickle Cell Anemia के। आगे बात करते हैं किन किन पद्धतियों से, किन किन टेक्निक से अपन इसको डायग्नोस करते हैं। तो तकनीक के नाम बस याद रखने हैं, कौन कौन सी। जेनेटिक स्क्रीनिंग मैंने अभी बताया कि एक अनुवांशिक पदार्थ में होने वाले परिवर्तन के कारण देखने को मिलता है, तो जीन्स की क्या करनी पड़ेगी, स्क्रीनिंग करनी पड़ेगी। इसका इस एग्जामिनेशन फीटस में ही किया जा सकता है, इसके साथ साथ बेबी और एडल्ट में भी देखा जा सकता है। मतलब during conceived period, during pregnancy भी इसको डायग्नोस किया जा सकता है। इसके बाद यदि अपन बात करते हैं तो हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, इसे एचपीएलसी के नाम से भी देखा जाता है। याद रखना एचपीएलसी के नाम से भी पूछा जा सकता है, ऑप्शन में आपको एचपीएलसी लिखेगा, लिखा मिल सकता है, है ना, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। इसके बाद हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस और आइसो इलेक्ट्रोफोकसिंग भी दो ऐसी टेक्निक्स हैं जो कि most of the time diagnostic purposes के लिए यूज की जाती हैं इन Sickle Cell Anemia. तो ये याद रखना है आप लोगों को, है ना, कि ये कौन-कौन सी तकनीक के द्वारा इसको एग्जामिन किया जा सकता है। तो यदि कभी आप किसी के एग्जामिनेशन के लिए जाते हैं तो वहां पर आप पूछ सकते हैं कि आपके पास इन चार पांच तकनीक में से कौन सी टेक्निक्स अवेलेबल हैं to examine, to diagnose the sickle cell anaemia. बात समझ में आ गई। आगे देखते हैं treatment for sickle cell anaemia, कौन कौन से ट्रीटमेंट हैं। तो पहला ट्रीटमेंट है आपका ब्लड ट्रांसफ्यूशन। ब्लड ट्रांसफ्यूशन मतलब लगातार रक्त की जो कोशिकाएं हैं, रक्त की जो रेड ब्लड सेल्स हैं, उनमें डिफेक्ट आ रहा है, उनके आकार में, उनके शेप में परिवर्तन होता चला जा रहा है। तो ऐसे समय पर उसको क्या करना पड़ता है, रिप्लेस करना पड़ता है, है ना, बदलाव करना पड़ता है। मतलब जो डिसऑर्डर्ड रक्त है उसको बाहर की तरफ एक्सक्रीट आउट करवाया जाएगा, निकाला जाएगा, और वहीं उसकी जगह दूसरा जो हेल्दी ब्लड है उसको आपको इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो ऐसे समय पर कुछ कुछ हद तक यूनिट्स में, लिमिटेड अमाउंट में फिजिशियन या जो आपका डॉक्टर हैं उनकी सुपरविजन के अंदर ही आपको इस तरह की जो ये है टेक्निक्स, इनका इस्तेमाल किया जाता है for the treatment of sickle cell anaemia. मतलब जैसे खून को बार बार कुछ कुछ पर्टिकुलर यूनिट्स में बदला जाता है। ऐसे समय पर ये जो हार्ट अटैक जैसी चीजें हैं या एक्यूट डिसीजेस होते हैं, है ना, उनको या चेस्ट में होने वाले पेन को, सिंड्रोम्स को, इनको थोड़ा रोका जा सकता है, इसको डिलेड किया जा सकता है। पल्मोनरी डिसऑर्डर्स, छाती से संबंधित जो बीमारियां होती हैं जो कि इसके कारण बहुत तेजी से बढ़ती हैं, उसको रोका जा सकता है। आपकी बॉडी की लगातार टॉक्सिसिटी बढ़ती चली जा रही क्योंकि ऑक्सीजन कम हो गई, पीएच लेवल घटता चला जा रहा है, एसिडिक होता जा रहा है ब्लड क्योंकि ऑक्सीजन की बेयरिंग कैपेसिटी क्या हो गई है, कम हो गई। तो ऐसे समय पर आपके शरीर में बहुत सारे डिफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो उसको डिलेड करने के लिए, उसको धीमा गति देने के लिए अपन क्या करते हैं, ब्लड में लगातार हेल्दी वाला ब्लड इंट्रोड्यूस करते चले जाते हैं बॉडी में। ठीक है, अगली एक बात बहुत अच्छी है जिसको अपन बोलते हैं क्रिस्पर कैस9 टेक्निक। ये जो टेक्निक है ये एक जीन एडिटिंग की टेक्निक है। मान के चलो किसी माता पिता को पता चल जाए कि मेरे अंदर जो है ये पर्टिकुलर ट्रेट्स हैं जो मेरे को दिखाई नहीं दे रहे, जो मेरे इस वाली जनरेशन में दिखाई नहीं दे रहे, परंतु ट्रेट्स हैं, इसका मतलब यह है कि हमारे नेक्स्ट प्रोजेनी में, अगली जनरेशन में ये उभर करके सामने आ सकता है। तो ऐसे समय पर आपको पता ही है कि इस क्रोमोसोम में डिफेक्ट है, तो सिर्फ उसी क्रोमोसोम में एडिटिंग करवाई जाती, अल्टरेशन किया जाता है और उस क्रोमोसोम के 11 नंबर के क्रोमोसोम के उस डिफेक्टेड वाले हिस्से को अलग किया जाता है और हेल्दी वाला किसी दूसरे डीएनए का पार्ट इसमें जोड़ दिया जाता है। ऐसा करके जो नया डीएनए बना वो पूर्णतः स्वस्थ है और अब उस स्वस्थ डीएनए को मदर वॉम में, यूटरस में वापस पार्क कर दिया जाता है फर्टिलाइजेशन के बाद। और फिर उसके बाद ये नॉर्मल कंडीशन में जैसे एक बेबी बढ़ता है, फीटस जैसे आगे आगे एम्ब्रियोनिक स्टेजेस से गुजरता है, सेम सब कुछ वैसे ही होता है, मगर अब वो डिफेक्टेड वाला जो पार्ट है डीएनए का, वो जो जीन का डिफेक्टेड वाला पार्ट है वो हटके हेल्दी वाला पार्ट जुड़ चुका है। इस तकनीक को बोलते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के तहत होने वाली भी एक टेक्निक ये है क्रिस्पर कैस9 टेक्निक। इस टेक्निक में एक हिस्से को, एक सेगमेंट को तोड़ के अलग किया जाता है जो डिफेक्टेड होता है और फिर हेल्दी वाले को जोड़ दिया जाता है। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में इस तरह की चीजें भी की जा सकती हैं, क्रिस्पर कैस9 टेक्निक के जरिए किया जा सकता है। आईवीएफ सेंटर्स आप जानते हैं, यदि आपको किसी तरह का कोई व्यक्ति आपके नॉलेज में है जिसके साथ ये समस्याएं हैं तो वो चाहे तो नेक्स्ट प्रोजेनी में ये चीज ना ट्रांसफर हो पाए, ये बीमारी ये डिसऑर्डर ना ट्रांसफर हो पाए, इसीलिए वो चाहे तो इसका ट्रीटमेंट ले सकता है। अब हम बात करेंगे कुछ अदर फैक्ट्स के बारे में। World sickle cell anaemia day कब मनाया जाता है? तो यह 19 जून को मनाया जाता है। याद रखने वाली बात है, यह कब मनाया जाता है? तो यह 19 जून को प्रतिवर्ष हम इसे मनाते हैं। विशेष तौर पर यदि मैं आपसे बात करता हूं G A S C D O, that is Global Alliance for Sickle Cell Disease Organisation ने इसे 19 जून 2024 को एक स्पेशल थीम दे करके बुलाया, जिसे Uniting for World Sickle Awareness Day का नाम दिया गया। इसकी जो थीम रखी गई वो क्या था? Uniting for World Sickle Cell Awareness Day रखा गया है। ठीक, अब हम कुछ और अदर फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं आदरणीय मोदी जी, उनके द्वारा भी इससे संबंधित एक नई मुहिम शुरू की गई, जो कि 1 जुलाई 2023 को हमारे मध्य प्रदेश के शहडोल जिले से इसकी शुरुआत की गई। ये क्या है? तो National Sickle Cell Anemia Elimination Programme, याद रखना National Sickle Cell Anemia Elimination Mission के तहत ये शुरुआत की गई है कि बहुत सारे लोगों को एग्जामिन किया जाएगा, इसके साथ साथ उनका ट्रीटमेंट भी किया जाएगा। ये कब शुरुआत हुई? तो 1 जुलाई 2023 को ये लॉन्च हुआ। कहां से लॉन्च हुआ? तो ये मध्य प्रदेश के शहडोल जिले से इसकी लॉन्चिंग की गई है। National Sickle Cell Anemia Elimination Mission का मुख्य उद्देश्य है कि पूरे देश को 2047 तक anaemia, sickle cell anaemia free करना है, एलिमिनेट करना है। जैसे कि हमने पोलियो से लड़ाई लड़ी है, वैसे ही एक जंग अब हमारी छिड़ी है किसके साथ? नेशनल ये सिकल सेल एनीमिया के साथ। ठीक, इसके साथ साथ प्रधानमंत्री जी ने लाभार्थियों को सिकल सेल अनुवांशिक स्थिति कार्ड वितरित किए हैं। इसके तहत क्या किया जाएगा? डायग्नोस्टिक डायग्नोस किया जाएगा लगभग 7 करोड़ लोगों को। कितने सालों के अंदर अंदर? अगले 3 सालों के अंदर अंदर, याद रखना। इसके साथ साथ और वो भी किन में? विशेष तौर पर जिनकी आयु 3 वर्ष से 40 वर्ष के बीच में है, ये याद रखना, जिनकी आयु 3 वर्ष से 40 वर्ष के बीच में है, ऐसे लोगों को डायग्नोस करना है। लगभग कितने लोग? 7 करोड़ लोग। ठीक, इनकी स्क्रीनिंग करनी है कितने सालों में? अगले आने वाले 3 सालों में, मतलब 2023 से 24, 24 से 25 और 25 से 26 तक के बीच में, इन 3 टेन्योर्स में ये हमको मिशन मोड प्रोजेक्ट के तौर पर दिया गया है। इसके साथ ही साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने किक स्टार्ट के तौर पर डिस्ट्रीब्यूट किए हैं 3.57 करोड़ आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत। प्रधानमंत्री ये जो जन आरोग्य कार्ड है वो भी आयुष्मान कार्ड जिसको कहा जा रहा है वो भी यहां पर वितरित किए हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमने बहुत सारे अदर फैक्ट्स भी देख लिए। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के साथ साथ आपके जनरल अवेयरनेस वाले पार्ट को भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट देती है। तो याद रखना, इसी तरह की और सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस और इसके साथ साथ एग्जाम प्रिपरेशन से संबंधित वीडियोस के लिए stay tuned with Crazy GK Trick. That's all for today from my side. Thank you so much.